नमस्कार मैं जया आपर चालया SAS यानिकी Society for Safety of Animals काई के साम SAS एक Newsletter लेकर आ रही है जिसमें कि जिन भी व्यत्तिकत तौर पे लोगों ने या किसी भी organization की लोगों ने किसी भी case को solve किया रहा उसको उसमें include किया जाएगा ताकि जब भी किसी के पास कोई cruelty case आए वह reference के तौर पे case को बढ़ सके उसको किस प्रकार से handle करना है जान सके एक easy तौर पे बना इसा होता है कि हमें A से शिरू होना पड़ता है और Z तक पहुंचना पड़ता है बड़े hurdles आते हैं बड़े roadblocks आते हैं बहुत को लॉज के पार में पता भी नहीं है और किस प्रकार से चीजों को handle करना चाहिए चाहे वो police में कमईसे को या फिर public प्रिपने से को किस प्रकार से handle करना चाहिए वो नहीं जान पाते हैं नहीं समझ पाते हैं तो हर एक को जीरू से शुरू करना पड़ता है ऐसा हर एक को ना करना पड़े इसलिए ये newsletter बनाया जा रहा है और साथी साथ जिन्होंने cases को solve कर लिया है उनको शाबाशी देने के लिए और जो नहीं कर पाएं case को solve तो बागी जो senior लोग हैं जिनके पास वो कुवत है समझने की कि इसमें क्या बलती रह गई है उसको solve करने के लिए वो लोग उसमें दिमाग लगा सके और case solve को सके इस lockdown के दौरान बहुत से animal lovers आ गया हैं हम जान पाए हैं कि जो हमाई society है उसमें बस गिने चुने 10-20 animal lovers नहीं हैं यहां पर जो organization है यहां पर बच्चों को सिखाना चाहते हैं उस बटान को आगे बढ़ाना चाहते हैं ताकि वो बच्चे कल के leaders बन सके स्वाईए एस से जोड़ जाईए अपने cases लेकर आईए Let's together change this world man झाल झाल